Hey guys, welcome to agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, General awareness की क्लास आगे बढ़ाते हुए आज हम लाए हैं General Science के यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें basically physics, chemistry, bio, human physiology से जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो गाइस, अगर आपने Agriculture IQ ऑफिशियल जो चैनल है टेलीग्राम का, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो मेक श्योर आप ज्वाइन कर दीजिए, जिसमें कि हर pdf और जो इंपॉर्टेंट नोट्स है रिगार्डिंग DDA एग्ज़ाम और एनी अदर एग्ज़ाम, तो वहाँ पे मैं आपको पोस्ट करते रहता हूँ। तो मेक श्योर आप वहाँ पे मेरे को फॉलो कर दें। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन की सीरीज़ में। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर पार्सेक, ये यूनिट है, unit measurement of, parsec is the unit measurement of, इनमें से किसकी यहाँ पर ये यूनिट है? Density of stars, astronomical distance, brightness of heavenly bodies या फिर orbital velocity of giant star. तो जो सही आंसर हो जाएगा वो है एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस। जो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस है उसकी यूनिट है यहाँ पर पार्सेक। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आगे पूछा है यहाँ पर one light year is approximately equal to, जो वन लाइट ईयर है यहाँ पर वो कितना इक्वल है मीटर या किलोमीटर में आपको बताना है। तो यहाँ पर आपने देखा टेन की पावर इलेवन किलोमीटर, टेन की पावर फिफ्टीन किलोमीटर, टेन की पावर सिक्सटीन मीटर, टेन की पावर सिक्सटीन किलोमीटर। तो जो सही आंसर है वो है टेन की पावर सिक्सटीन मीटर। तो गाइज आपको यहाँ पर ध्यान देना है, अगर यही क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आ गया तो आपको, अगर आपको पता है टेन की पावर सिक्सटीन और आप यहाँ पर मीटर और किलोमीटर में कंफ्यूज हो गए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी यहाँ पर, क्योंकि आप जनरली यहाँ पर जो आंसर है जैसे टेन की पावर सिक्सटीन मीटर है और आप यहाँ पर हड़बड़ी में अगर किलोमीटर करके आ गए तो वो आंसर आपका रॉन्ग हो जाएगा। तो मेक श्योर आप यहाँ पर जो मेजरमेंट की यूनिट है यहाँ पर मीटर किलोमीटर, वो आप ध्यान से देखिए। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर एक और क्वेश्चन गाइस यहाँ पर बन सकता है कि लाइट ईयर यहाँ पर है क्या, यहाँ पर ये जो यूनिट है लाइट ईयर, ये किसकी यूनिट है? तो यहाँ पर आप टाइम करके मत आ जाइए, क्योंकि ये लाइट ईयर जो है वो यूनिट है यहाँ पर डिस्टेंस की, ये भी आपको ध्यान रखना है। लाइट ईयर यहाँ पर यूनिट है डिस्टेंस की। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आगे पूछा है यहाँ पर what is the SI unit of Young modulus of elasticity. तो एसआई यूनिट पूछिए यंग मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की, तो ऑप्शन है आपके dyne per centimetre, newton per metre, newton per metre square या फिर मीटर स्क्वायर पर सेकंड। तो जो आंसर हो जाएगा वो है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, यानी कि तीसरा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब पूछा है यहाँ पर what is the SI unit of pressure. तो प्रेशर की यहाँ पर एसआई यूनिट पूछी यहाँ पर पास्कल, डाइन, न्यूटन या जूल। तो बहुत बेसिक है यहाँ पर, आपको आई एम श्योर आपको पता होगा यहाँ पर जो एसआई यूनिट है प्रेशर की वो है पास्कल, ये भी आपको ध्यान देना है।
आगे यहाँ पर अब पूछा है यहाँ पर डेसिबल की unit, decibel is the unit of speed of light, intensity of sound, intensity of heat या फिर इनमें से कोई ही नहीं या फिर नन ऑफ दीज। तो डेसिबल जो यूनिट है वो है इंटेंसिटी ऑफ साउंड की, जो तीव्रता है ध्वनि की वो है यूनिट डेसिबल की। आगे यहाँ पर अब पूछा है यहाँ पर instrument use to measure pressure, pressure के अभी हमने देखी यहाँ पर यूनिट पास्कल। अब पूछा है यहाँ पर कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर मेजर करता है प्रेशर को। तो अगर आप यहाँ पर एलिमिनेशन यहाँ पर लगाएं तो आपको पता होनी चाहिए और भी चाहिए। एलिमिनेशन जनरली क्या कहता है कि यहाँ पर अगर आपको और तीन ऑप्शन आपको अगर आपको पता है कि ये, ये क्या होते हैं तो जो लास्ट वाला जो ऑप्शन बचेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे कि अगर हम इसमें एलिमिनेशन लगाएं तो आपको पता होगा एनीमोमीटर यहाँ पर विंड की स्पीड और डायरेक्शन यहाँ पर मेज़र करता है, थर्मामीटर यहाँ पर सिंपली यहाँ पर मेज़र टेम्परेचर करता है किसी भी बॉडी का, और हाइग्रोमीटर आपको पता होगा यहाँ पर ये मेज़र करता है अमाउंट ऑफ वाटर वेपर। तो जो बचा है यहाँ पर जो एंड्रॉयड बैरोमीटर है तो यही आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रेशर का। आई होप आपको पता चल रहा होगा। अगर नहीं भी है तो जनरली मैं आपको telegram channel पे यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट और उसको मेज़र क्या क्या करते हैं वो मैं आपको लिस्ट दे दूंगा, वहाँ से भी आपको बेनिफिशियल होगा। आगे यहाँ पर आगे पूछा है यहाँ पर SI unit of magnetic flux. तो यहाँ पर पूछा है यहाँ पर SI unit of magnetic flux, तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है यहाँ पर वेबर मीटर स्क्वायर, वेबर या फिर वेबर पर मीटर या फिर वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो जो सही आंसर है वो है आपका वेबर। मैग्नेटिक फ्लक्स की जो एसआई यूनिट है वो है यहाँ पर वेबर। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में। अब पूछा है यहाँ पर shape of rain drop is spherical due to, जो यहाँ पर जो रेन ड्रॉप होती है यहाँ पर, जो रेन ड्रॉप है यहाँ पर, तो इसका जो शेप है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो स्पेरिकल है वो किस वजह से होता है यहाँ पर, विस्कोसिटी, सरफेस टेंशन, इलास्टिसिटी या फिर ग्रेविटेशन। तो अब ये आपने यहाँ पर देखा इलास्टिसिटी जनरली आएगा नहीं, ग्रेविटेशन तो यहाँ पर अगर ऐसा आता है कि रेन ड्रॉप यहाँ पर गिरती क्यों है तब आता है यहाँ पर ग्रेविटेशन, तो ग्रेविटेशन यहाँ पर होगा नहीं, विस्कोसिटी से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो जो सही आंसर है वो है सरफेस टेंशन। जो शेप है यहाँ पर वो जनरली डिटरमाइन करता है सरफेस टेंशन। आगे यहाँ पर आगे पूछा है यहाँ पर principle involved in absorption of water by soil. तो एब्जॉर्प्शन जो होता है यहाँ पर वाटर का सॉइल में, वो जनरली पूछा है यहाँ पर किसके द्वारा होता है, condensation, capillary action, principle of absorption या फिर सक्शन एक्शन। तो जो सही आंसर है वो है कैपिलरी एक्शन। आगे यहाँ पर who among the following scientist invented the mercury thermometer. तो इनमें से कौन से साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मरकरी थर्मामीटर यहाँ पर इन्वेंट किया है, डीजी फ़ारेनहाइट, केल्विन, एस सेल्सियस या फिर जेम्स हारग्रीव्स। तो जो सही आंसर है वो है डीजी फ़ारेनहाइट, डीजी फ़ारेनहाइट।
तो आपको पता होगा गाइज यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर है थर्मामीटर, मरकरी थर्मामीटर, तो जनरली जो मरकरी है यहाँ पर वो फ्लक्चुएशन होती है यहाँ पर टेम्परेचर के अनुसार। तो जैसे ही आपको ये थर्मामीटर लगाया जाता है तो यहाँ पर फ्लक्चुएशन से जो आपकी बॉडी हीट है उसके अनुसार यहाँ पर जो मरकरी है वो फ्लक्चुएट करती है यहाँ पर, और उस हिसाब से आपको पता चलता है कि कितनी डिग्री यहाँ पर बुखार या टेम्परेचर है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर instrument use to study the behaviour of of a vibrating string. तो यहाँ पर पूछा है यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट कौन सा है जो यहाँ पर स्टडी करता है बिहेवियर ऑफ वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग। तो आपके ऑप्शन है यहाँ पर हाइग्रोमीटर, सोनोमीटर, बैरोमीटर या फिर हाइड्रोमीटर। तो जो सही आंसर है वो है सोनोमीटर, ये आपका सही आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आगे पूछा है यहाँ पर velocity, velocity of light is maximum in. तो यहाँ पर जनरली पूछा है यहाँ पर कि लाइट की जो वेलोसिटी है वो किस में ज़्यादा है, डायमंड, वाटर, ग्लास या फिर वैक्यूम। तो जो सही आंसर है वो आपको आई एम श्योर आपको पता होगा यहाँ पर, वो है वैक्यूम में। वैक्यूम में सबसे ज़्यादा यहाँ पर लाइट होती है। आगे यहाँ पर which phenomenon shows the particle nature of light. तो यहाँ पर कौन सा फिनोमिनन है यहाँ पर जिससे कि यहाँ पर पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट के यहाँ पर पर्दाश यहाँ पर जनरली शो करता है, वो है diffraction, interference, photo electric effect या फिर पोलराइजेशन। तो जो सही आंसर है वो है आपका photo electric effect. Photo electric effect इसका जनरली सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे पूछा है गाइस यहाँ पर कि द मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट, यानी कि जो नेचर में या फिर इनमें इनमें से जो ऑप्शन है उसमें से यहाँ पर मोस्ट अबंडेंट, अबंडेंट यानी कि जो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो आपके ऑप्शन है यहाँ पर सिलिकॉन, कैल्शियम, नाइट्रोजन या फिर ऑक्सीजन। सही आंसर है यहाँ पर nitrogen. The most abundant element यहाँ पर नाइट्रोजन हो जाएगा। आगे है आपका the three basic component of an atom are. तो यहाँ पर थ्री बेसिक कंपोनेंट पूछा है एटम का, ये आप सबको पता होगा यहाँ पर प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर सेकंड, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पिक में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। आगे है आपका atoms having the same number of proton but different number of neutrons are called. तो यहाँ पर एटम जिसमें कि सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं बट न्यूट्रॉन के जो नंबर है वो डिफरेंट होते हैं, उनको क्या कहते हैं, आइसोटोप, एनायन, हिग्स बोसोन या फिर कैटायन। तो जो सही आंसर है वो है आइसोटोप।
गाइस आप लोगों के लिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि आइसोटोप के ही सिमिलर यहाँ पर आइसोबार होता है, तो कमेंट में बताइए यहाँ पर आइसोबार क्या होता है, इसी के रिलेट है यहाँ पर, तो कमेंट सेक्शन में जरूर यहाँ पर अटैम्प्ट करिए और मेक श्योर आप गूगल का इस्तेमाल ना करें। आप सभी को यहाँ पर पता होगा आइसोबार यहाँ पर क्या होता है, ये आपको बताना है। आगे यहाँ पर the phenomenon of radioactivity was discovered in 1898 AD by, यहाँ पर पूछा है यहाँ पर जो रेडियो एक्टिविटी है वो यहाँ पर किसने डिस्कवर की थी यहाँ पर 1898 में, तो आपके ऑप्शन है Henri Becquerel, J J Thomson, Marie Curie या फिर पेरी क्यूरी। तो यहाँ पर कई लोग यहाँ पर कंफ्यूज होंगे मैरी क्यूरी और हेनरी बेकरल में, तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर जो रेडियो एक्टिविटी है वो यहाँ पर डिस्कवर की थी हेनरी बेकरल ने, और जो मैरी क्यूरी है जिसके लिए आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो उन्होंने यहाँ पर रेडियम यहाँ पर आविष्कार किया था, रेडियम और पोलोनियम। तो आई होप आपकी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। जो रेडियम है, अगर रेडियम आता क्वेश्चन तो मैरी क्यूरी उसका आंसर होता। गाइस यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन सकता था कि यहाँ पर पूछा जा सकता था कि radio activity was discovered in, तो यहाँ पर पूछा जा सकता था कितने सन में यहाँ पर रेडियो एक्टिविटी डिस्कवर्ड हुई थी, तो आपका आंसर हो जाएगा 1898। तो आई होप आप यहाँ पर क्लियर चीज़ें करते जा रहे होंगे। आगे है आपका what is the name of the acid in grapes, तो यहाँ पर ग्रेप्स में जो एसिड होता है उसके बारे में पूछा है यहाँ पर, lactic acid, formic acid, acetic acid या फिर टार्टरिक एसिड। तो आपको पहले समझना होगा यहाँ पर कि जो चारों एसिड है वो किस किस में यहाँ पर पाए जाते हैं। यहाँ पर जो लैक्टिक एसिड है यहाँ पर वो जनरली यहाँ पर जो मिल्क के प्रोडक्ट होते हैं उसमें यहाँ पर रहते हैं। फॉर्मिक एसिड आपको पता होगा यहाँ पर आंट या फिर हनी बी के जो स्टिंग है उनमें रहते हैं। और यहाँ पर फ्रूट की बात करें तो एप्पल, स्ट्रॉबेरी, रास्पबेरीज में यहाँ पर जनरली होते हैं। एसिटिक एसिड यहाँ पर आपको पता होगा विनेगर में, और यहाँ पर सिट्रिक एसिड यहाँ पर लेमन में। तो जो आंसर है वो है टार्टरिक एसिड यहाँ पर ग्रेप्स में पाया जाता है जो कि एसिड है। आगे यहाँ पर the pH of solution is seven, जो पीएच है यहाँ पर सॉल्यूशन का सेवन, तो उसे क्या कहते हैं, बहुत बेसिक क्वेश्चन है यहाँ पर, उसे कहते हैं यहाँ पर न्यूट्रल। सेवन के नीचे यहाँ पर एसिड हो जाएगा और सेवन के ऊपर यहाँ पर बेस हो जाएगा। आई होप आपको पता होगा। आगे यहाँ पर in galvanization iron is coated with, तो गैल्वेनाइजेशन जो प्रोसेस है उसमें यहाँ पर जो आयरन को कोट किसके साथ किया जाता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए यहाँ पर कि यहाँ पर जो गैल्वेनाइजेशन है वो क्या होता है। तो गैल्वेनाइजेशन सिंपली गाइज यहाँ पर कि यहाँ पर जंग से बचाने के लिए यहाँ पर कोटिंग की जाती है किसी चीज़ की, तो वही यहाँ पे पूछा है यहाँ पर कि जो गैल्वेनाइजेशन है उसमें यहाँ पर आयरन की कोटिंग किसके साथ की जाती है, तो जो सही आंसर है वो है टिन। तो आयरन यहाँ पर कोट किया जाता है टिन के साथ गैल्वेनाइजेशन में। आगे आपका द टर्म कार्बन फुटप्रिंट, तो कार्बन फुटप्रिंट से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि कार्बन फुटप्रिंट का यहाँ पे मतलब क्या होता है। A region which is rich in coal mines, the amount of reduction in the emission of CO2 by a country, the use of carbon in manufacturing industry, या फिर आपका ऑप्शन है the amount of green house gases produced by our day to day activity. तो जो सही आंसर है वो है आपका the amount of green house gases produce by our day to day activity. तो जितनी भी यहाँ पर ग्रीन हाउस प्रोड्यूस होती है तो उस हिसाब से यहाँ पर बोला जाता है कि कार्बन फुटप्रिंट यहाँ पर हमारा इंक्रीज हो रहा है या फिर डिक्रीज, उस हिसाब से यहाँ पर ये नापा जाता है। आगे है आपका ozone depletion in the stratosphere is in mainly caused by, जो ओजोन की डिप्लीशन है यहाँ पर स्ट्रेटोस्फेयर में, यहाँ पर उसका जो मेन कारण है वो कौन सा है, S O two, N O two, N O या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो आपने ये टर्म जरूर सुना होगा यहाँ पर सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और इसी के तहत आपको पता होगा यहाँ पर जो बीते साल में यहाँ पर जो फ्रिज है जो कि यहाँ पर जो सी एफ सी गैस निकालते थे उनको यहाँ पर बैन कर दिया है पूरी तरीके से। जो सी एफ सी जो यूज़ करते थे यहाँ पर जो रेफ्रिजरेटर फ्रिज, तो उनको यहाँ पर बैन कर दिया है। तो सी एफ सी यहाँ पर जो मेन कारण है यहाँ पर गैस जो कि ओजोन डिप्लीशन का है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर which of the following control blood pressure, तो यहाँ पर पूछा है यहाँ पर इनमें से कौन सा यहाँ पर ब्लड प्रेशर को यहाँ पर कंट्रोल करता है। तो आपके ऑप्शन है यहाँ पर पैरा थायराइड, थायराइड, थाइमोस या फिर एड्रेनल। एड्रेनल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। जो कंट्रोल करता है यहाँ पर ब्लड प्रेशर को वो है एड्रेनल। आगे आपका इंसुलिन ये क्या है, Insulin is a kind of, यहाँ पर हार्मोन है, प्रोटीन है, एंजाइम है या फिर विटामिन है। तो एंजाइम यहाँ पर हार्मोन है इंसुलिन, तो ये एक हार्मोन है। आगे यहाँ पर filtration unit of kidney, kidney की यहाँ पर पूछा है फिल्ट्रेशन यूनिट, तो यहाँ पर ऑप्शन है न्यूट्रॉन, येलो फाइबर, एक्सॉन या फिर नेफ्रॉन। जो फिल्ट्रेशन यूनिट है यहाँ पर किडनी की वो है नेफ्रॉन, नेफ्रॉन यानी कि डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे यहाँ पर in human the sound is produce by the, या आप सही कर लीजिएगा साउंड, ह्यूमंस में यहाँ पर जो साउंड है वो प्रोड्यूस किस ऑर्गन से यहाँ पर प्रोड्यूस होता है, ओसोफेगस, लैरिनेक्स, मेडुला या फिर एपिग्लॉटिस। तो आपको आई एम श्योर आपको पता होगा यहाँ पर जो सही आंसर है वो है लैरिनेक्स।
आगे यहाँ पर colour of skin depend on, जो कलर है यहाँ पर कि किसी की यहाँ पर ब्लैक स्किन वाइट होती है, यहाँ पर टैन स्किन होती है किसी की, तो यहाँ पर वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, कौन सा पिगमेंट है यहाँ पर, एंजाइम, हार्मोन, एपिडर्मिस या फिर मेलानिन। तो यहाँ पर मेलानिन जो है स्किन में वो यहाँ पर डिटरमाइन करता है कि आपका स्किन का कलर क्या है। आगे यहाँ पर which of the following is is a good source of vitamin E. तो यहाँ पर जनरली पूछा है यहाँ पर कि विटामिन ई का यहाँ पर गुड सोर्स कौन सा है यहाँ पर, तो जो सही आंसर है वो है फ्रेश वेजिटेबल। आपको पता होगा मीट यहाँ पर प्रोटीन है, घी भी यहाँ पर समहाउ यहाँ पर प्रोटीन है, येलो योल जो कि येलो पार्ट होता है यहाँ पर अंडे का, वो भी यहाँ पर प्रोटीन विटामिन का सोर्स है। तो विटामिन ई का यहाँ पर जो सोर्स है वो है फ्रेश वेजिटेबल। आगे यहाँ पर which among the following is largest endocrine gland in the body. तो इनमें से यहाँ पर कौन सी यहाँ पर सबसे लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है, थायराइड, पैराथायराइड, एड्रिनल या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड। तो जो सही आंसर है वो है थायराइड ग्लैंड। आगे है आपका strongest bone of body is found in, जो स्ट्रॉन्गेस्ट बोन है यहाँ पर बॉडी में वो यहाँ पर कहाँ पाई जाती है, थाई, जॉ, शोल्डर या neck. I am sure most of you guys यहाँ पर सोच रहे होंगे कि थाई या फिर शोल्डर में होगी, पर ये गलत है। यहाँ पर जो सही आंसर है वो है जॉ। जो स्ट्रॉन्गेस्ट बोन है यहाँ पर वो यहाँ पर बॉडी में वो है जॉ की, जबड़ा जिसे आप कहते हैं। द बोन टिबिया, जो टिबिया है यहाँ पर वो कहाँ पे फाउंड होती है यहाँ पर, तो आई एम श्योर अगर आप में से कोई एंटोमोलॉजी का है तो उसको पता होगा कि टिबिया जैसे कि ग्रास होपर या फिर इंसेक्ट में यहाँ पर लेग्स में होती है, तो ह्यूमंस में भी यहाँ पर लेग का ही यहाँ पर ये बोन है टिबिया। आगे यहाँ पर which of the which of the following is not part of digestive system, इनमें से कौन सा यहाँ पर पार्ट डाइजेस्टिव सिस्टम का नहीं है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन यहाँ पर पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन भी पार्ट है, पेनक्रियाज भी पार्ट है, पर वैक्यूल यहाँ पर पार्ट नहीं है। वैक्यूल जनरली यहाँ पर एनिमल सेल और प्लांट सेल में पाए जाते हैं, जो कि यहाँ पर स्टोरेज फूड का यहाँ पर काम करते हैं। तो ये आपको पता होगा लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल और यहाँ पर जो पेनक्रियाज है वो यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है। आगे यहाँ पर बाइल पूछा है यहाँ पर कि बाइल यहाँ पर प्रोड्यूस किसके द्वारा होता है, यहाँ पर लीवर, स्टोमक, पेनक्रियाज या ड्यूडेनियम। तो जो सही आंसर है वो है लीवर, बाइल।
आगे है आपका haemoglobin is an important component of, ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है आपका हीमोग्लोबिन, वो किस चीज़ का कंपोनेंट है? आरबीसी, डब्ल्यूसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स या फिर साइटोप्लाज्म। तो जो सही आंसर है वो है आरबीसी। गाइज अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा तो लाइक ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आगे है आपका the vocal cord in man are about how much metre long. अब पूछा है यहाँ पर जो वोकल कॉर्ड होती है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं वोकल कॉर्ड जहाँ से आप बोलते हैं यहाँ पर जो कॉर्ड है वो यहाँ पर मैन में यहाँ पर कितनी लंबी होती है, यहाँ पर 10 मिलीमीटर, 20 मिलीमीटर, 30 मिलीमीटर या फिर 40 मिलीमीटर। तो यहाँ पर जो आपके ऑप्शन है उनके अनुसार यहाँ पर जो मैन में यहाँ पर जो होती है वो है 20 मिलीमीटर। तो जो सही आंसर है वो है 20 मिलीमीटर। आगे है आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स इज, तो उनमें से पूछा है यहाँ पर फीमेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन कौन सा है, एस्ट्रोजन, प्रोगेस्ट्रोजन या फिर रिलैक्सन या फिर ऑल ऑफ दीज। तो आपको पता होगा यहाँ पर एस्ट्रोजन, प्रोगेस्ट्रोजन और रिलैक्सन ये तीनों ही यहाँ पर पार्ट है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हार्मोन के। तो जो सही आंसर है वो है ऑल ऑफ दीज। आगे यहाँ पर, यहाँ पे पूछा है यहाँ पर night blindness is caused by deficiency of which of the following vitamin. तो यहाँ पर विटामिन जो नाइट ब्लाइंडनेस है वो बहुत आसान है, यहाँ पर आपको पता होगा विटामिन ए की कमी से। तो कुछ आपको बातें ध्यान रखनी है गाइस, विटामिन के केस में क्वेश्चन हमेशा बनते हैं, आपको पता होना चाहिए। जैसे कि विटामिन ए आपको पता है चल गया यहाँ पर night blindness, B beriberi, C scurvy, D rickets, calcium की कमी से बोन यहाँ पर थोड़ा ख़राब हो जाती है, यहाँ पर आपको पता होगा आयोडीन का ग्वाइटर। अब कुछ आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से विटामिन को क्या कहते हैं, उनका केमिकल नेम क्या है। जैसे कि बी टू है विटामिन बी, बी में बहुत सारे यहाँ पर अंदर कैटेगराइजेशन है। बी टू का है आपका थायमीन, बी वन का सॉरी बी वन का है थायमीन, बी टू का है आपका राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन, बी थ्री का है आपका नाइसिन, और इसी तरह यहाँ पर बी फाइव का है आपका pantothenic acid, pantothenic acid, B six है आपका पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन और बी सेवन आपका है बायोटीन।
तो इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर विटामिन हैं जिनके नेम है। तो मेक श्योर आप टेलीग्राम में मेरे को फॉलो करिए, मैं वहाँ पर आपको इस वीडियो के बाद यहाँ पर लिस्ट कर दूंगा कि कौन से विटामिन का नाम क्या है। आगे है आपका which disease is caused by nickel. तो यहाँ पर पूछा है यहाँ पर कि कौन सी डिजीज़ है यहाँ पर जो निकल के द्वारा होती है। यहाँ पर आपके ऑप्शन है यहाँ पर itai, itai, dermatitis, learning disability या फिर अस्थमा। तो जो सही आंसर है वो है डर्मेटिटिस, ये निकल के द्वारा यहाँ पर होती है। आगे यहाँ पर ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, यहाँ पर नॉर्मल ब्लड प्रेशर पूछा है यहाँ पर ह्यूमन बीइंग का। तो यहाँ पर आप सभी को यहाँ पर पता होगा यहाँ पर one twenty by eighty M M, one twenty by eighty M M यहाँ पर ब्लड प्रेशर होता है नॉर्मल। आगे यहाँ पर एच आई वी वायरस जो होता है when active in body mainly attack on, तो एच, एच आई वी पहले आपको पता होना चाहिए, एच आई वी यानी कि ह्यूमन इम्यून वायरस जो होता है यहाँ पर कि वो बॉडी के यहाँ पर कौन से हिस्से में या फिर कौन से ऑर्गन में अटैक करता है। तो जनरली जो वो अटैक करता है वो हमारी इम्यूनिटी पावर को यहाँ पर जो रोग निवारक क्षमता है इम्यूनिटी पावर उसको यहाँ पर अटैक करता है, उसको यहाँ पर कमज़ोर करता है एच आई वी वायरस। आगे यहाँ पर which of the following provide instant energy, कि इनमें से कौन सा यहाँ पर इंस्टेंट जो एनर्जी है वो प्रोवाइड करता है, लैक्टोज, सेलुलोज, मेल्टोज या ग्लूकोज। तो यहाँ पर जो आंसर है वो है ग्लूकोज, ये आप सभी को पता होगा ग्लूकोज। आगे यहाँ पर Alexander Fleming is associated with the discovery of, तो यहाँ पर ये पूछा है यहाँ पर कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है वो यहाँ पर किसकी डिस्कवरी से रिलेटेड है, circulation of blood, laws of heredity, tuber bacillus या फिर पेनिसिलिन। तो आपको पता होगा यहाँ पर पेनिसिलिन जो है उससे रिलेटेड है यहाँ पर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। आगे यहाँ पर the causal organism of polio, polio का यहाँ पर कॉजल ऑर्गेनिज्म पूछा है, फंजाई, वायरस, वॉर्म या बैक्टीरिया। तो यहाँ पर पता होगा आपको पोलियो हम क्या कहते हैं, पोलियो वायरस, ये एक वायरस है, तो ऑब्वियस है इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो भी यहाँ पर वायरस होगा। तो जो सही आंसर है वो है वायरस। तो गाइज ये था आज का सेशन, आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thanks for listening and have a great.